Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज के वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे Kotak Mahindra Bank को। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने चार्ट में वीकली चार्ट लगाया हुआ है। अगर मैं करंट स्टॉक की प्राइस की बात करूं तो स्टॉक की प्राइस अभी चल रही है 1787 के आसपास। तो फ्रेंड, हमारे अकॉर्डिंग अब शेयर में यहाँ से तेज़ी हमको देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि इसके पीछे कुछ मल्टीपल रीजन है। उन रीजनों को मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगा। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन खींची है। इस ट्रेंड लाइन पे शेयर ने मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया हुआ है। तो फ्रेंड, हमारे अकॉर्डिंग ऐसा हो सकता है कि शेयर फिर से यहाँ पे सपोर्ट ले और फिर यहाँ से तेज़ी आपको दिखाए। अगर मैं इसका 100 डेज़ और 200 डेज़ का मूविंग एवरेज देखूँ तो शेयर पहले तो अपने 100 डेज़ को मूविंग एवरेज को तोड़ता नहीं था, लेकिन इस बार शेयर ने मल्टीपल टाइम अपने 100 डेज़ के मूविंग एवरेज को तोड़ा है और शेयर ने यहाँ पे सपोर्ट ले रखा है 200 मूविंग डेज़ के आसपास। फ्रेंड, यहाँ पे मल्टीपल टाइम शेयर ने 200 मूविंग डेज़ के एवरेज के आसपास सपोर्ट ले रखा है। अब हम शेयर की बैक टेस्टिंग करते हैं, क्या ये शेयर अपने 200 डेज़ की मूविंग एवरेज को कभी पास्ट में इसने टच किया है। तो फ्रेंड, हम जा रहे हैं बैक में, अप्रॉक्स हम 2020 में चले गए हैं। तो शेयर ने यहाँ पे अपने 100 डेज़ के मूविंग एवरेज को तोड़ा था, उसके बाद 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, फिर तेज़ी देखने के लिए मिली। तो फ्रेंड, हम पास्ट में गए तो अप्रॉक्स हम चले गए 2017 में। तो 2017 में हमको ऐसा देखने के लिए मिल रहा है, शेयर ने अपने 100 डेज़ के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, फिर शेयर में तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। अप्रॉक्स 2016 में भी सेम सिचुएशन है शेयर के लिए। तो फ्रेंड, हम 2014 में चले गए हैं तो हमको दिख रहा है कि शेयर अपने 100 डेज़ के मूविंग एवरेज के आसपास आके ही सपोर्ट लेके जा रहा है ऊपर की ओर। तो उससे पहले अगर हम 2011 पे जाएं तो शेयर ने अपने 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, उसके बाद शेयर में तेज़ी हमको देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड, हमको शेयर में दिख रहा है कि केवल एक बार पास्ट में इस शेयर ने अपने 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को कट किया है। उसके बाद जब इसने 200 डेज़ के मूविंग एवरेज को तोड़ा, फिर शेयर में हमको यहाँ से तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड, शेयर का पास्ट डेटा बहुत अच्छा है। ऐसा इस बार भी हो सकता है कि शेयर अपने 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पे फिर से सपोर्ट लें और फिर यहाँ से तेज़ी हमको देखने के लिए मिल जाए, क्योंकि जिस पॉइंट में शेयर अभी ट्रेड कर रहा है वहाँ पे 200 डेज़ का मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी है और यहाँ पे मल्टीपल टाइम शेयर ने सपोर्ट भी लिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पे बायर एक्टिवेट है। फ्रेंड, अगर मैं शेयर के फर्स्ट सपोर्ट की बात करूँ तो शेयर का फर्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है 1724 के आसपास। अगर शेयर ने इस सपोर्ट को तोड़ा तो नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है 1690 के आसपास। तो फ्रेंड, अगर मैं शेयर के लिए आरएसआई इंडिकेटर देखूं तो वो चल रहा है 44 के आसपास। तो जब भी पास्ट में आरएसआई इंडिकेटर 40 और 30 के बीच आया है तो शेयर में अच्छी खासी हमको यहाँ से तेज़ी देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड, अगर मैं आरएसआई इंडिकेटर यहाँ पे देखूँ तो शेयर के आरएसआई अप्रोक्स 35 के आसपास आई थी, फिर शेयर में हमको यहाँ पे रिवर्सल देखने के लिए मिलता है। अगर इससे पहले मैं देखूँ तो शेयर के आरएसआई अप्रोक्स यहाँ पे 30 के पास आ चुकी थी और शेयर में हमको यहाँ से रिवर्सल देखने के लिए मिल रहा है।
तो फ्रेंड, अब हम इसके एनालिसिस करेंगे डेली चार्ट पे। तो फ्रेंड, मैंने आपके सामने Kotak Mahindra Bank का डेली का चार्ट लगा दिया है और हमको क्लियर कट दिख रहा है कि शेयर एक चैनल में ट्रेड कर रहा है। नीचे शेयर यहाँ पे सपोर्ट की तरह काम कर रहा है, ऊपर वाली पोजीशन पे शेयर रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो फ्रेंड, मल्टीपल टाइम ऐसा हो रहा है कि नीचे से शेयर में बायर एक्टिवेट है और ऊपर से सेलर एक्टिवेट है। तो इस टाइम पे भी हमको शेयर अपने सपोर्ट में मिल रहा है, तो हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है अगर हम यहाँ से पोजीशन बनाएं। अगर मैं इसका 100 डेज और 200 डेज का मूविंग एवरेज देखूं तो शेयर अपने 100 डेज और 200 डेज मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा है। अगर मैं इसका आरएसआई इंडिकेटर देखूं तो आरएसआई भी 41 के आसपास चल रही है। तो फ्रेंड, जब आरएसआई 30 के आसपास थी तो शेयर का प्राइस 1700 के आसपास आया था। जब शेयर के प्राइस में यहाँ से रिकवरी देखने के लिए मिली तो आरएसआई भी ऊपर की ओर आ रही है। तो फ्रेंड, अगर आरएसआई यहाँ से 67 के लेवल में पहुँचती है तो आपका जो शेयर का प्राइस होगा अप्रोक्स 2000 के आसपास पहुँच जाएगा। तो फ्रेंड, अगर आप इस शेयर में स्विंग ट्रेड चाहे लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इस जोन में शेयर को बाय करिए, यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न ये शेयर जनरेट करके देगा। तो फ्रेंड, अगर आप इस शेयर में पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो आप करंट प्राइस पे शेयर को 30% बाय करिए। अगर शेयर की प्राइस में यहाँ से 50 से 100 रुपीज़ का करेक्शन होता है तो आप 50% क्वांटिटी को फिर बाय करिए। तो फ्रेंड, अगर आप इस शेयर में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपकी अगर बाइंग प्राइस करंट लेवल भी होती है तो आपके लिए जो शेयर में फर्स्ट टारगेट रहेगा अप्रोक्स रहेगा 2000 का। तो यहाँ से इस शेयर में आपको 11% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मैं आपको शेयर का सेकंड टारगेट बताऊं तो सेकंड टारगेट में अप्रोक्स आपको इस शेयर में 22% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। अगर मैं शेयर का आपको थर्ड टारगेट बताऊं तो शेयर में आपको थर्ड टारगेट में 25% का टारगेट यहां से देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस टाइम पे शेयर अपने ऑल टाइम हाई प्राइस पे पहुंच जाएगा। इस टाइम पे जो शेयर की प्राइस होगी अप्रोक्स चलेगी 2264 के आसपास। तो फ्रेंड, अगर आप इस शेयर में पोजीशन बनाना चाहते हैं तो एक बार खुद की रिसर्च करिए, चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसर्न कर सकते हैं। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में कमेंट करके यह भी बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस शेयर के ऊपर चाहिए।